Good morning students, welcome to GYAN GANGA SHIKHA NIKETAN channel. Today we will discuss about the science is everywhere. So that means कि Science जो है आपकी हर जगह अवेलेबल है, चाहे वो एक्टिविटी आपकी नेचर मेड हो या फिर होम मेड हो, यानी कि नेचर के थ्रू हो रही हो या फिर हम लोगों के द्वारा की जा रही हो, वो सभी एक्टिविटीज़ क्या हैं, Science से रिलेटेड हैं और हर जगह हर चीज़ पर Science अवेलेबल है। चलिए देखते हैं कैसे। So Science plays an important part in our daily life. It has made our life easier and more comfortable. Science हमारे डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसने हमारे Science ने हमारी लाइफ को बहुत ही ईजी और आरामदायक बनाया है। देखिए कैसे, एक पिक्चर से समझते हैं। सो, यहाँ पर आप देखिए आपके पास ट्रांसपोर्टेशन मोड अवेलेबल है। That means कि ईजिली आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हो। आपके पास by car, by bus, by train, aeroplane, बहुत सारे मोड्स अवेलेबल हैं, तो आपको ट्रैवल करने में कोई दिक्कत नहीं है। सामान लेने के लिए पहले हमें अलग अलग शॉप्स पे जाना पड़ता था। ये कपड़ों की दुकान हो गई, ये राशन की दुकान हो गई, और ये बर्तन की दुकान हो गई, या फिर ये इलेक्ट्रिसिटी की दुकान हो गई, फर्नीचर की दुकान हो गई। लेकिन आज हमारे पास बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स अवेलेबल हैं, जहाँ पर हम एक मॉल में जा कर के अपनी ये सारी ज़रूरत की चीज़ें परचेज़ कर सकते हैं। देन हमारे पास हर दवाई की मेडिसिन्स अवेलेबल हैं, इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है, कम्युनिकेशन मोड अवेलेबल हैं, प्योर वाटर अवेलेबल है, पोटेबल वाटर अवेलेबल है। तो चलिए इनको वन बाय वन समझते हैं। तो फर्स्ट इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि विद्युत या बिजली। It gives us cool air and entertains us through cinema, TV and radio. Beside lighting our house houses, modern life is impossible without electricity. That means कि बिजली हमें क्या देती है, ठंडी हवा देती है, हमें इंटरटेन करती है सिनेमा, टीवी और रेडियो के माध्यम से। ठंडी हवा कैसे, कूलर, एसी या पंखा जो हम इस्तेमाल करते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू चलता है, जिससे कि हमें ठंडी हवा मिलती है, इंटरटेनमेंट होता है हमारा टीवी, रेडियो, मोबाइल फ़ोन के थ्रू। और हमारे घरों में जो लाइट चलती है वो भी इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू चलती है। इसीलिए कहा जाता है कि हमारी लाइफ क्या है, विदाउट इलेक्ट्रिसिटी बिल्कुल इम्पॉसिबल है, यानी कि असंभव है। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन आज हमने अपने आप को Science में सीमित कर लिया है। तो आज लगभग हमें हर चीज़ के लिए Science की ज़रूरत है, और अगर Science की ये चीज़ें ना हो हमारे पास, यानी कि तो हमारी लाइफ बिल्कुल आ, ये कहिए कि अधूरी सी लगेगी। आप जो रोज़मर्रा में चीज़ें यूज़ करते हो, लाइक आपका वॉशिंग मशीन हो गया, अवन हो गया, आयरन हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया, car, drill machine, mobile phone, laptop, computer या फिर कोई भी लैम्प, इलेक्ट्रिसिटी बल्ब, ये सारी चीज़ें आपकी इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू ही चलती हैं। मेन आपका बल्ब जो कि आप घर में रोशनी से काम करते हो, रोशनी में रह कर के काम करना चाहते हो, वो भी आपकी इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू। अगर इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन ना हो या इलेक्ट्रिसिटी फ्लो ना कर रही हो तो ये सारी चीज़ें आप नहीं कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट मोड देखते हैं।
कम्युनिकेशन। आज हमारे पास बातचीत के लिए कई सारे मोड्स अवेलेबल हैं और ये भी Science की ही then है। Science has developed, invented and discovered different mediums of communication that are very useful for us in our everyday life. Science ने हमारी लाइफ को बहुत ही यूज़फुल और आसान बनाया है। कम्युनिकेशन के माध्यम से कम्युनिकेशन के लिए बहुत सारे मोड्स अवेलेबल करवाए हैं, उन्हें खोजा है और उनकी खोज, उनके आविष्कार और विकास से हमारी कम्युनिकेशन मोड प्रोवाइडेड हैं और उससे हम अपनी बातचीत को बहुत ही आसान तरीके से कहीं भी कर सकते हैं। चलिए कुछ मोड्स हमारे पास अवेलेबल हैं, इन्हें देखते हैं। So first is networking. Networking mode ये ऑफ मोस्टली ऑफिसेज वगैरह में यूज़ किया जाता है जब हमें कई सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट करने हो और डाटा एक्सचेंज करना हो, तब इस मोड का इस्तेमाल किया जाता है। Next is tower. Tower that means कि आपके एंटरटेनमेंट में कोई दिक्कत ना आए। जब आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हो या फिर टीवी वगैरह देखते हो तो उसमें जो आपको कनेक्शन मिलता है, आपके फ़ोन में प्रॉपर नेटवर्क आता है, वो टावर कनेक्शन के थ्रू यानी टावर कम्युनिकेशन के माध्यम से मीडियम से होता है। Then satellite. Satellite यानी कि एस्ट्रोनॉमी स्टडी में यूज़ की जाती है। जो आप एस्ट्रोनॉमी यानी खगोल शास्त्र की स्टडी करते हो और आपको आकाश के बारे में कोई जानकारी मिलती है तो ये आपका सैटेलाइट के माध्यम से ही हो पाता है। आपको जान पाते हो कि पृथ्वी में क्या होने वाला है, क्या नहीं, और कब बारिश होगी या क्या नहीं। तो इस तरीके की जो भी आपको आकाश में होने वाली घटनाओं की जानकारी मिलती है वो सब सैटेलाइट कम्युनिकेशन के मोड से मिलती है। Then आपका मॉडम। मॉडम एक ऐसा कम्युनिकेशन मोड होता है जो कि इंटरनेट एक्सेस करने के लिए यूज़ किया जाता है। Then mobile radio communication. Radio communication एक बहुत ही ईजिएस्ट मोड होता है, मोड पहले के टाइम पर था और आज के टाइम पर भी है। आज के टाइम पर भी हमारी मिलिट्री लगातार इसका यूज़ कर रही है क्योंकि कभी-कभी वो कुछ ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहाँ के उनके मोबाइल फ़ोन लगातार वर्क नहीं करते, तब वो रेडियो कम्युनिकेशन मोड का ही इस्तेमाल करते हैं। या फिर वो जब फायर वगैरह कर रहे होते हैं तो वो अपने फ़ोन नहीं यूज़ कर सकते हैं, तब भी वो एक रेडियो से उन सबको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड होती है। तो हमारी मिलिट्री आज भी इसका यूज़ करती है और अपनी अभी की लाइफ में भी सुनते हैं 93.5 या 92.7 रेडियो मिर्ची या radio FM. Then global communication. Global आपका नेशनल और इंटरनेशनल वर्क के लिए यूज़ होता है। आप इंडिया में बैठे बैठे अमेरिका, यूरोप, लंदन कहीं भी कम्युनिकेशन कर पाते हो, लोगों से ऐड पर हो पाते हो, उनके डाटा अपने पास ले पाते हो, उनके डा, अपने डाटा उनको दे पाते हो। ये ग्लोबल नेटवर्किंग के थ्रू हो पाता है। नेक्स्ट आपका मोबाइल कम्युनिकेशन मोड जो कि आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो, लैपटॉप और कंप्यूटर ये भी आप यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आपका वाईफाई, ये एक ऐसा मोड होता है जिससे कि आप ईज़िली अपना इंटरनेट यूज़ कर सकते हो और एक साथ दो से तीन सिस्टम या फिर फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं और ईज़िली सब लोग वर्क कर सकते हैं। सो, ये हुआ आपका communication mode. Next mode Machines and tools. So science has invented different types of machines and tools that are very useful for us in our daily life. Science ने हमें बहुत सारी मशीन्स और टूल्स के बारे में जागरूक करवाया है जिससे कि हम अपनी डेली लाइफ को आसान बना पाएँ। देखिए कुछ टूल्स आपके पास अवेलेबल हैं यहाँ पिक्चर पर, लाइक कटर, सीजर, नाइफ और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनको आप कट करने के लिए यूज़ करते हो, चाहे वो पेंसिल शार्प करने के लिए हो या कपड़े कट करने के लिए हो या वेजिटेबल्स कट करने के लिए हो या फिर आप वुड वगैरह कट करने के लिए इस्तेमाल करो। इन टूल्स का इस्तेमाल करके आप अपने रोज़ की चीज़ों को बहुत आसानी से कर पाते हो। So next, computer. Computer have made each and everything easy and like. Computer ने आपकी लगभग हर चीज़ को बहुत ही आसान बना दिया है। Calculation and other stuff beyond our imagination. Calculation के अलावा और अदर सामान्य से परे होने वाली एक्टिविटीज़ जो आप सोचते हो ख्यालों में, जिसको आप इमेजिन करते हो, वो भी आप कंप्यूटर के थ्रू बहुत ही ईजिली कर पाते हो। कैलकुलेशन इसलिए कि जो फर्स्टली कंप्यूटर को डिस्कवर्ड किया गया था वो इसी मीडियम से किया गया था या फिर इसी का अनुमान लगाकर किया गया था कि पहले टाइम पर लोगों को कैलकुलेशन नहीं आती थी तो वो कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल करते थे किस चीज़ों का, बाय स्टोन, बाय स्टिक या फिर बाय एनिमल्स वो अपनी कैलकुलेशन किया करते थे क्योंकि उन्हें गिनती तक नहीं पता थी। इसी चीज़ को ध्यान में रख कर के कंप्यूटर का जो पहला इंस्ट्रूमेंट बनाया गया था वो था अबैकस, जिसके थ्रू कैलकुलेशन की जाती थी। देन आज हमारे पास कैलकुलेशन के अलावा भी हम कंप्यूटर में बहुत सारे वर्क करते हैं, लेकिन कंप्यूटर का जो हिंदी नाम है उससे ही हमें पता चलता है कि इसका मेन आविष्कार किस लिए हुआ था। कंप्यूटर का हिंदी नाम है संगणक। चलिए नेक्स्ट मोड देखते हैं। सो मेडिसिन यानी कि दवाइयाँ। आज आपके पास हर तरह की बीमारियों के लिए दवाइयाँ अवेलेबल हैं, आप आ, आसानी से इलाज करवा सकते हो। Science has invented a number of wonderful drugs that are used for pain killing and these drugs are very useful in in everyday life. Science ने ऐसे भी बहुत सारे आविष्कार किए हैं और कुछ दवाइयाँ जो हम अपनी डेली लाइफ में हमेशा इस्तेमाल करते हैं और हमारे घर पर अवेलेबल होती है, लाइक पेन किलर यानी कि दर्द के लिए जो दवाइयाँ होती हैं वो मोस्टली हमारे घर पर अवेलेबल होती हैं और हम हमारे सर में दर्द हुआ, हाथ पैर में दर्द हुआ या फिर पेट में दर्द हुआ तो नॉर्मली हम उन दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। तो साइंस ने हमारी लाइफ को ऐसे ईजी बनाया है। Then X-ray and body scanning machines are also very useful in daily life. X-ray आपकी एक ऐसी बॉडी स्कैनिंग मशीन्स होती हैं जो कि आपकी फुल बॉडी को स्कैन करती हैं और आपकी बॉडी के सभी पार्ट्स को एक पिक्चर पर उतार कर दे देती हैं, जिससे कि आप देख सकते हो कि और डॉक्टर आपको वॉच करके बता सकते हैं कि आपकी बॉडी का कौन सा पार्ट इफेक्टेड है या फिर यहाँ पर कोई दिक्कत है, कुछ भी है तो वो आप पिक्चर पर देख सकते हो। देन अब आज के होमवर्क की बात कर लेते हैं। So homework, Which medicine do you use and why. आप अपने घर में अगर किसी मेडिसिन का यूज़ करते हो तो वो लिखो कि कौन सी मेडिसिन आप यूज़ करते हो और क्यों। Next, write electric use in your house. आपके घर में इलेक्ट्रिक का यूज़ किन किन चीज़ों में होता है, आप इलेक्ट्रिसिटी वाली कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करते हो, उनकी लिस्ट लिखो। Which medium do you use for communication and why. आप बातचीत के लिए किस मीडियम का यूज़ करते हो या किस माध्यम का यूज़ करते हो और क्यों। Thank you for watching this video and have a nice day.